शहर की हलचल से दूर एक इमारत या वास्तव में अकल्पनीय शक्ति वाला हर एक व्यक्ति समुरी जाएगा और मूर्ख बनाया जाएगा, लेकिन कुछ लोग सुरक्षित सोएंगे और इमारतें शुद्ध और राक्षसों से मुक्त होंगी। narayan dharap कहाँ है ये जानने के लिए chetkin द्वारा लिखा गया उपन्यास ही एकमात्र उपन्यास है। narayan dharap की कहानी, जो दशकों से अज्ञात, अकल्पनीय और बेतुकी चीज़ों से गुजरी है, निस्संदेह मराठी की सर्वश्रेष्ठ डरावनी कहानी है। धारपंची के शब्दों में शिवाली भय का कोमल, चुलबुला स्पर्श है। घटना के वर्णन में नंगी आवाज की टीस है। धारपंची की शब्द कला आज भी लोकप्रिय है और उनकी कहानी भी लोकप्रिय है। वक्ता को लगता है कि निर्भिषिक्त सम्राट ने निर्विवाद रूप से सिंहासन पर अपनी पकड़ बहाल कर ली है। उनकी कहानियों और किताबों में अक्सर समर्थ, अप्पा जोशी, कृष्णचंद्र, पंत और जयदेव को प्राथमिक नायक के रूप में दिखाया जाता है। इसके अतिरिक्त मिश्रित कहानियां हैं, जब विभिन्न नायक या नायिका विपरीत परिस्थितियों के खिलाफ जीत हासिल करते हैं, कभी-कभी न्यूनतम बाहरी सहायता के साथ और कभी-कभी इसके बिना। उनकी अधिकांश कहानियां अच्छाई और बुराई के बीच संघर्ष पर केंद्रित हैं, जिसमें अंततः अच्छाई की जीत होती है। स्टीफन किंग की कहानियों और धर्म की कुछ कहानियों के बीच कुछ समानताएं हैं। केवल कुछ कहानियां, विशेष रूप से कथानक और भौगोलिक पहलुओं में, अन्य धर्म कहानियों के साथ समानताएं साझा करती हैं, फिर भी क्योंकि वे मराठी संस्कृति और पाठकों से उत्पन्न हुई प्रतीत होती हैं। मराठी में डरावनी कल्पना को अभी भी लेखन के अन्य रूपों के समान सम्मान नहीं दिया जाता है। हॉरर में रुचि रखने वाले अधिकांश मराठी पाठक narayan dharap को पसंद करते हैं। अजीब मराठी कथा साहित्य पर आधारित कुछ उल्लेखनीय अनूठी कहानियां बनाने के अलावा, वह मराठी डरावनी लेखन में काल्पनिक पौराणिक कथाओं को लाने वाले पहले व्यक्ति थे।